दूस्त आप सभी को मेरा नमस्कार और उमिद्छ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दूस्तों आप सभी लोग दिल से बहुत बहुत धन्य वाथ हैं मुझे इतन इतना सपोर्ट करने के लिए तो दोस्तों जैसे मैं मेरी पिछली वीडियो में बाता किया था कि अगले वीडियो आप सभी लोगों के बीच मैं हमारी कमपणी में जो भी सप्लिमेंट के उपर जो भी चीज है वो लेकर आऊंगी और उसके साथ-साथ हमारी हर एक सप्लिमेंट के बारे में आप सभी लोगों से बातचीत करूंगी और उसका ज स्वास्त का और एक कदम का हग कर चल रहा है यानि कि back to back आप सभी लोगों को स्वास्त के बारे में चानने का बहुत चीज़ सिखने का मौका मेरा है और दोस्तों मुझे आसाय है कि आप सब तो सिखी रहे होंगे और साथी साथ आपने जो भी दोस्त है अपने जो भी फैमिली है उन सभी को आप स्यार कर रहे होंगे क्योंकि स्यार करने से प्यार बढ़ता है अगर आप स्वास्त रहना चाहते हैं तो अगर आप दुसरों को स्यार करेंगे तो वो भी स्वास्त रह सकते हैं तो दोस्तों चलिए हमारी वीडियो की सुरुबात करते हैं दोस्तों जिस त तो सबसे पहला जो चीज है जो सबसे खास माना जाता है दोस्तों उसका नाम है नोनी प्लास जूस कॉंसेंट्रेट और उसके साथ साथ दोस्तों गुडुची और उसके साथ है दोस्तों आप लोग का जो हम लोग की जो है डेली फाइटाल फिर प्रोटीन पावडर है जैसे स पाउडर लीन फीड्स और अपका कैलोफीटा तो इस तरीके से बोखोट सारा सप्लिमेंट है हमारे पास तो दोस्तो मैं अब जो सबसे पहला सप्लिमेंट के बारे में आप सभी लोग को चानकरी दूँगी वो है दोस्तो पहली जो चीज हमारे पास है नोनी प्लास जूस कॉंसेंट्रे दोस्तो ये जो नोनी है ये नोनी फॉल्स से बनाय हुआ होता है और उसके साथ-साथ इसके अंदर अस्वगंधा, कोकुम इन सब मिलावट मतलब बहुत सारे गुनावत्त संपटना चीजो की मिलावट है जो है दुस्तो अस्वगंधा और कोपू दुस्तो ये जो नोनी फल है ये हमारे यहाँ पर कभी भी पाया नहीं जाता है वो बाहर से मंगवाया जाता है लेकिन हाली में सुना गया है कि असाम में एक लड़का है जिन्होंने नोनी फल को चास किया है और नोनी फल जो होता है दोस्तों धाइसो प्लास बर्स से वो अपना काम को अपना असर को दिखा रहे है दोस्तों नोनी फल में क्या होता है नोनी फल में फो जेरोने जो होता है वो उच्चो मात्र में पाया जाता है जो लाट में जाके जेरो नाइर का संचार करता है और हमारी सरीर की जो कसीकाओ है उसको उत्तेजित करता है यानि कि उसको रिवाइटलाइस करता है ताकि ये जो कसीकाओ की जो भी सारा काम है वो अच्छी तरीके से कर पाए हमारी सरीर को अच्छी तरीके से हमारी सरीर की जो कोपलेटीं पाय जाता है जो हमारी मानसिक सनतुलों को यानिके मानसिक स्थीति को संतुली करने में मदद करता है उसके साथ-साध. जिनलों का बलाज कैसर है पुराने दर्ध है यानि कि बहुत दिनों से दर्ध से रहात में नहीं मिल रहा है occasions कुषазन यह सब भी लोग यूज कर सकते हैं कोई भी प्रॉब्लिम नहीं होगा और उसके साथ साथ दोस्तों ये जो है ये जो नौनी है ये नौनी हमारे जो सरीर में जो भी सारे टॉक्सिक प्रोधार्थ है जो हमारे सरीर को दिन वे दिन खराब करते हैं वो टॉक्सिक प्रोधार्थ को बाह इस्तमन कर सकते हैं और दोस्तों इसमें जो अस्वगंधा पाया जाता है दोस्तों अस्वगंधा को हम सभी लोग साइद नाम सुने है इसका क्योंकि ये जो जड़ी बुटियों के गरंथ में अस्वगंधा को राजा मना जाता है क्योंकि अस्वगंदा जो है वो हमारी दिमाग को सांत करने में हमारी नसों को सांत करने में और हमारी जो तनाव यानि कि हमेसा स्ट्रेस फिल होना हमेसा दर्द रहना दिमाग में ये सब चीजों में खोद जादा असर देता है और दोस्तो हमारी जो पोकुम फॉल है ये पोकुम फॉल हमारा जो आपाज, आसिडिटी, गैस्ट्रिक जैसी वीमारी होता है इन सब चीजों से रहात देता है यानि कि दोस्तो मैं अगर एक ही बतों में बताई हूँ आप समय लोग को तो एक चीज है लेकिन इसका काम बहुत है मतलब चीज एक लेकिन काम अनेक तो दोस्तो आप सभी लोगों को सायद नूनी फल के बारे में या फिर हमारी जो नूनी जूस है कुछ ना कुछ सेखने का मौका मिला है दोस्तो आप ये खुद भी पी सकते हैं ये लिकुइट के रूप में आते हैं तो आप खुद भी पी सकते हैं अपनी घरवलों को भी पिला सकते हैं और दोस्तो एक चीज़ है कि जब तक हम खुद इस्तमाल नहीं करेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि साइड इसका रेजल्ट अच्छा है कि बुरा है। दोस्तो आज मेरे पास रेजल्ट है इसलिए मैं इतनी confidence के साथ अब सभी लोगों को बता पा रहे हूँ और दोस्तो मैं आप सभी लोगों के बीच में ये जो इसका जो feedback मेरे पास है उसका मैं वीडियो लेकर आज आ रहे हूँ और मेरे घरवालों से बहुत ही जल्दी तो दो तब तक आप इंतेजार में रहिए और उस वीडियो को देखने के बाद आप सभी लोगों को बहुत एनरजी मिलेगा और आपको पता चल जाएगा कि सच में ये होता है कि नहीं होता है तो दोस्तो तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद आपने इतना समय देकर मेरी वीडियो को देखे है थेंक्यू सो माच मिलते हैं निक्स्ट वीडियो में और भी कुछ लिया चीजों की जानकारी को लेकर थेंक्यू सो माच